हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल Learn Technical में। फिर से दोस्तों नई जॉब की इन्फॉर्मेशन लेके आया हूँ। रिक्रूटमेंट एक बार फिर आ रही है Indigo Airline की तरफ से। एयरपोर्ट ऑपरेशंस और कस्टमर सर्विस में रिक्रूटमेंट है, सिक्योरिटी और कस्टमर सर्विस की रिक्रूटमेंट है। ऑफिसर और एग्जीक्यूटिव के लिए आवेदन मांगे गए हैं और आप ऑनलाइन मोड से आवेदन कर सकते हैं। किसी भी तरह की फीस आपको पे करने की ज़रूरत नहीं है। अगर आपको इंडिगो की किसी भी रिक्रूटमेंट के लिए अप्लाई करना है तो उनकी वेबसाइट पर जाकर आप फ्री में अप्लाई कर सकते हैं। आपको किसी भी रिक्रूटमेंट प्रोसेस के किसी भी टाइम पे फीस पे करने की ज़रूरत नहीं होती है, ना ही आपसे फीस मांगी जाती है। तो यहाँ पे दोस्तों अगर आपकी इंटरव्यू पहले भी हुई थी और आप जो है वो रिजेक्ट हो चुके हैं, आप 6 मंथ के बाद जो है वो दोबारा से रीअप्लाई कर सकते हैं। अप्लाई कैसे करना है वीडियो के लास्ट में ज़रूर बताऊंगा। फिलहाल दो नई सिटीज़ है जो ऐड करी गई हैं जहां पे रिक्रूटमेंट है। पहली सिटी जो है वो है चंडीगढ़ और दूसरी जो है वो है बेंगलुरु। और यहाँ पे सिक्योरिटी और कस्टमर सर्विस के लिए रिक्रूटमेंट है और बेंगलुरु में जो है वो ऑफिसर एग्जीक्यूटिव एयरपोर्ट ऑपरेशंस और कस्टमर सर्विस में रिक्रूटमेंट है, जिसके लिए आप अप्लाई कर सकते हैं। बेंगलुरु से आप आते हैं, कर्नाटका से आते हैं, आप बिल्कुल एलिजिबल अप्लाई कर सकते हैं, क्योंकि ज़्यादा जो है वो लोकल कैंडिडेट को ही जो है वो जॉब में रखा जाता है। अगर आप बाहर की जगह से जाते हैं तो इसमें जो है आपको प्रॉब्लम हो सकती है, हो सकता है आपका सिलेक्शन ना हो। बाकी जब आप अप्लाई करने जाएंगे तो आप ज़रूर कर सकते हैं। बाकी हो सकता है आने वाले टाइम में आपकी अपनी सिटी में रिक्रूटमेंट निकल आए, तो इससे अच्छा यही कि थोड़ा सा वेट कर लीजिए। तो यहाँ पे दोस्तों चंडीगढ़ की रिक्रूटमेंट है, लगभग जो क्राइटेरिया है वो सेम है। अगर आपने क्वालिफिकेशन करी हुई है, ग्रेजुएशन करी हुई है, किसी भी डिसिप्लिन में आप एलिजिबल अप्लाई कर सकते हैं। इवन अगर आपने इंजीनियरिंग करी हुई है तो भी आप एलिजिबल अप्लाई कर सकते हैं। चंडीगढ़ लोकेशन रहेगी। 0 से लेकर 3 साल तक का एक्सपीरियंस मांगा गया है, यानी कि अगर आपके पास एयरपोर्ट ऑपरेशंस और कस्टमर सर्विस का एक्सपीरियंस है, एयरलाइन का एक्सपीरियंस है तो आप अप्लाई कर सकते हैं। लेकिन अगर आपके पास एक्सपीरियंस नहीं है, आप एज ए फ्रेशर भी जो है वो अप्लाई कर सकते हैं, आपकी ज्वाइनिंग हो सकती है। उसके अलावा दोस्तों यहाँ पे बहुत सारी जॉब डिस्क्रिप्शन में चीज़ें लिखी गई हैं जो आपके लिए रीड करना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि अगर आपका ऑनलाइन इंटरव्यू होता है या फेस टू फेस इंटरव्यू होता है तो वहाँ पर आपसे जो है ये चीज़ें पूछी जा सकती हैं। बाकी नॉलेज रखते हैं एयरपोर्ट ऑपरेशंस की, कस्टमर सर्विस की, तो आप बिल्कुल अप्लाई करिए इस रिक्रूटमेंट के लिए। कम्युनिकेशन स्किल्स आपके अच्छे होने चाहिए। एज के बारे में यहाँ पे नहीं लिखा गया, लेकिन अगर आपकी एज जो है वो 27 साल है, 28 साल है, आप ज़रूर इसके लिए आवेदन कर सकते हैं। उसके अलावा दोस्तों यहाँ पे किसी भी तरह की फीस नहीं है, तो ज़रूर अप्लाई करिएगा। बात करें दोस्तों सैलरी की, तो यहाँ पे सैलरी के बारे में कुछ भी नहीं बताया गया है। अगर आप जो है वो शॉर्ट लिस्टेड होते हैं तो उनकी तरफ से आपको ईमेल के थ्रू आगे का प्रोसेस जो है वो बता दिया जाएगा। अगर आप शॉर्ट लिस्टेड नहीं होते हैं तो उनकी तरफ से आपको किसी भी तरह की जानकारी नहीं दी जाएगी। तो दो लोकेशन के लिए नई रिक्रूटमेंट है, पहली चंडीगढ़ है, दूसरी बेंगलुरु है। एरिया के आसपास से आते हैं, उसी एरिया से आते हैं, उसी स्टेट से आते हैं, तो बिल्कुल आप एलिजिबल अप्लाई कर सकते हैं। उसके अलावा अगर आप किसी और स्टेट से आते हैं तो यहाँ पे जो है और भी रिक्रूटमेंट है जिनके लिए आप अप्लाई कर सकते हैं। वहाँ पे अभी तक जो है वो लिंक एक्सपायर नहीं हुआ। जैसे ही रिक्रूटमेंट जो है वो कंप्लीट हो जाएगी, यानी कि जितनी एप्लीकेशंस उनको चाहिए उतनी एप्लीकेशंस उनके पास आ जाएंगी, उसके बाद ये लिंक जो है यहाँ पे काम करना बंद कर देता है, यानी कि वो जॉब वहाँ से रिमूव हो जाती है। तो ये चीज़ ध्यान में रखिएगा, जितनी जल्दी हो सके अप्लाई कर दीजिएगा। बाकी दोस्तों अब बात करते हैं कि अप्लाई जो है आपको कैसे करना है। अप्लाई करने के लिए यहाँ पे लॉगिन टू अप्लाई पे क्लिक कर देना है। उसके बाद आप यहाँ पे आएंगे और यहाँ पे नीचे आपको फॉरगॉट पासवर्ड के नीचे बिल्कुल साइन अप की ऑप्शन जो है वो दिख रही है, आपको साइन अप के ऊपर जो है वो क्लिक कर देना है। ध्यान दीजिएगा, फॉरगॉट पासवर्ड पे क्लिक नहीं करना है, आपको साइन अप पे क्लिक करना है। उसके बाद आपको फर्स्ट नेम बताना है, लास्ट नेम बताना है, ईमेल बताना है और पासवर्ड रखना है। अभी पासवर्ड जो आपको रखना है वो आपको स्ट्रॉन्ग रखना है। अभी स्ट्रॉन्ग पासवर्ड कैसे रखते हैं, आपको upper case letter, lower case letters, उसके अलावा जो है वो न्यूमेरिकल नंबर्स और स्पेशल करैक्टर जो है वो इन्वॉल्व करने हैं, तभी आपका पासवर्ड स्ट्रॉन्ग बनेगा और यहाँ पे जो वो एक्सेप्ट हो जाएगा। अगर आपका पासवर्ड कमज़ोर रहता है तो यहाँ पे जो है वो कई बार एरर आ जाता है, ये रेड कलर आपको शो होना शुरू हो जाएगा, तो इस चीज़ का ध्यान रखिएगा। उसके बाद आपको साइन अप करना है, फिर लॉगिन हो जाएंगे और फिर आपको आगे का फॉर्म फिल करना शुरू कर देना और इस तरह से आप अप्लाई कर सकते हैं इंडिगो की रिक्रूटमेंट के लिए। और अगर आप शॉर्टलिस्टेड होते हैं तो उनकी तरफ से आपको ईमेल के थ्रू बता दिया जाएगा आगे का प्रोसेस। अगर नहीं होते हैं तो किसी भी तरह की जानकारी उनकी तरफ से आपको नहीं दी जाएगी। तो ये जानकारी दोस्तों दी गई है उनकी ऑफिशियल वेबसाइट पर, लिंक आपको मिलेगा डिस्क्रिप्शन में, जाके चेक कीजिए। और अगर आपको लगता है कि आप एलिजिबल हैं तो अप्लाई कर दीजिए इस रिक्रूटमेंट के लिए बिना फीस के। किसी भी डिसिप्लिन में अप्लाई आप कर सकते हैं, यानी कि अगर आपने ग्रेजुएशन करी हुई है किसी भी डिसिप्लिन में तो आप एलिजिबल हैं, अप्लाई कर सकते हैं। So thank you very much इस वीडियो को देखने के लिए, और मिलेंगे ऐसी किसी नई Job Update के साथ दोबारा से। तब तक आप अपना ख्याल रखिए।